Let the darkness take control.
Hello everyone, कैसे हैं आप सभी। I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो गाइस, आज मैं अपने वीडियो में आप लोगों के लिए कोई ना तो कोई ब्लॉग लेकर आई हूँ और ना ही कोई अपना डेली लाइफस्टाइल का कोई रूटीन लेकर आई हूँ। आज मैं आप लोगों के साथ एक छोटा सा ट्रिक मतलब शेयर करने जा रही हूँ। वो मैं ट्रिक वैसे मुझे लगा कि आप लोगों के लिए काफ़ी यूजफुल होगा, काफ़ी फ़ायदेमंद होगा, तो इसलिए मैंने सोचा कि मतलब आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे। और जो लोग चैनल पे न्यू हो तो वो प्लीज़ चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक ज़रूर बनता है, लाइक एक ज़रूर दे दीजिएगा और साथ में वीडियो को शेयर भी कीजिएगा और कमेंट्स करके मुझे बताना मत भूलिएगा कि आज का जो मैं ट्रिक आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ वो ट्रिक आप लोगों को कैसा लगा। क्योंकि मैं ये करने जा रही थी तो मुझे लगा कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, क्योंकि करते बनता है और हम जो नॉर्मल Housewife होते हैं तो इन चीज़ों से बराबर रूबरू होते हैं, बराबर इन चीज़ों को फेस करते हैं। तो फिर चलिए मैं मतलब आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। बहुत ही सस्ता और बहुत ही कम समय में हो जाने वाला ये किचन का ट्रिक है और आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो फिर चलिए लेट नहीं करती हूँ और अपना वीडियो चल करके स्टार्ट करती हूँ मैं। तो ये देखिए, एक छोटा सा सामान है, ये एस्ट्रिक एसिड है, आप लोग देख पा रहे होंगे। ये आपको किसी भी किराना स्टोर पे आराम से मिल जाएगा, कहीं पे भी आप लोग इसे चाहें तो। ये 10 या 15 रुपए में मिलने वाला सामान है, 25 रुपए का है। 25 रुपए इस पे MRP लिखा हुआ है, लेकिन मुझे मिलता है ये 15 रुपए में। तो 15 रुपए में मेरा ये काम इतना अधिक आसान बना देता है कि मैं इसको तुरंत करना, मतलब ये ख़त्म नहीं होता है। आप लोग देख पा रहे होंगे ये इसमें अभी इतना सारा बचा हुआ है और ये तकरीबन मैं 3 महीने 4 महीने पहले मंगवाई थी और मतलब एक साथ दोनों मैंने मंगवाया था। तो 3-4 महीने से अभी मेरा इतना आधा बचा हुआ है और अभी ये मेरा नया बिल्कुल रखा हुआ है। तो फिर चलिए लेट नहीं करते हैं। तो आज का मेन ट्रिक जो है साइट्रिक एसिड है और साइट्रिक एसिड के साथ साथ है ये सर्फ एक्सल। कोई भी सर्फ आप ले सकते हैं या कोई भी डिश वॉश आप ले सकते हैं, जो भी आपके किचन में अवेलेबल हो उसे आप ले सकते हैं। फिलहाल मेरे पास ये था तो यही मैं यूज कर रही हूँ काफ़ी दिनों से। तो चलिए मैं देर नहीं करती हूँ, बताती हूँ कि आज का ट्रिक मेरा किस चीज़ के लिए है। तो देखिए, ये है मेरा चैलेंज। ये किचन का ऐसा चैलेंज है जिससे हम सारी लेडीजें रोज परेशान होते हैं और इसको रोज फेस करते हैं। ये आगे पीछे दोनों तरफ से जला हुआ है। मैं इधर तो साफ नहीं करती क्योंकि इधर मुझे साफ करने की जरूरत नहीं पड़ती है, इधर मैं साफ करती हूँ। इसे मैंने तकरीबन एक हफ्ते से लगातार 2-3 बार हफ्ते में यूज किया है, बट अभी तक इसे मैंने साफ नहीं किया है। तो ये है लोहे का तवा। तो लोहे का तवा कितनी जल्दी और कितने आसान तरीके से हम इसको साफ करके चमका सकते हैं, तो फिर चलिए देखते हैं।
हम पहले गैस पे रखेंगे और गैस ऑन कर देंगे कि जिससे तवा थोड़ा सा गर्म हो जाए कुछ सेकंड के लिए। जब तवा गर्म हो जाता है तो फिर इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी और उसके पहले हम ले लेंगे स्टील वाला स्क्रबर और एक ख़राब टूथब्रश और एक किचन टॉवल जो कि ख़राब हो, इसको अपने पास ही हम रख लेंगे कि जिससे हमारा काम फटाफट हो सके मिनटों में, क्योंकि घंटों का काम हमें मिनटों में करना है। तो यहाँ पानी भी डाल देंगे तवे पे। तो आप देख पा रहे होंगे कि पानी गर्म हो चुका है। तो अब यहाँ पे हम डाल देंगे 1-2 चुटकी सर्फ। सर्फ हम पहले भी बताएं, कोई भी ले लीजिएगा। और यहाँ 1 चम्मच हम डालेंगे एस्टिक एसिड। एस्टिक एसिड थोड़ा हार्ड होता है गाइस, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप अपने हाथों में ग्लव्स पहन के रखें। हाँ, ये बात मैं ज़रूर कहूँगी कि कितना भी पुराना और कितना भी ख़राब लोहे का कोई भी बर्तन हो या लोहे का कोई भी आइटम हो, अगर इस तरीके से हम एस्टिक एसिड और सर्फ की मदद से या गर्म पानी की सहायता से साफ़ करते हैं तो कोई भी लोहे का सामान जो हमारा सालों से इधर उधर फेंका भी रहता है वो भी हमारे यूज में आ जाता है। तो इधर पानी हल्का हल्का गर्म है क्योंकि गैस को हमने एकदम स्लो रख दिया है। तो इस तरीके से टूथब्रश की सहायता से थोड़ा हम इसका चिकनाई छुड़ा लेंगे, क्योंकि मेरा तवा बहुत अधिक चिकना है, इतना अधिक चिकना है कि इस पे हाथ रखते ही मतलब चिपचिपापन मुझे लग रहा था, तो इसलिए मुझे साफ़ करना ज़रूरी था। और फिर जहाँ जहाँ थोड़ा मोटा मोटा परत जमा हुआ है उसको हम ये क्या कहते हैं एक छोटे टुकड़े की लकड़ी मतलब सॉरी ईंटे की सहायता से हम इसको हल्के हाथों से रब कर देंगे। और इस तरीके से स्क्रब से जो महीन महीन है उसे भी हम हटा देंगे चिकनाई को। अब ये हम तवा अच्छे से नॉर्मल हो चुका है, मतलब हाथ लगाने लायक हो चुका है। तो एक बार हम इसको ईंटे के टुकड़े से एक बार और रब करके चेक कर लेंगे। तो ये आप लोग देखिएगा खूब अच्छे से ये साफ़ हो चुका है। कितना अधिक इतना बुरी तरीके से ये जला हुआ था। और चूँकि मैंने बताया कि मैं पीछे के साइड में नहीं साफ़ करती हूँ, तो इस यहाँ पे ये तवा बिल्कुल साफ़ हो चुका है। मैं अपने लोहे का सारा बर्तन ऐसे ही साफ़ करती हूँ। और लास्ट में हम यहाँ एक बूंद लगा देंगे सरसों का तेल। सरसों का तेल लगाने से आप लोहे के किसी भी बर्तन को नॉन स्टिक बर्तन की तरह यूज कर सकते हैं। और जो एक्स्ट्रा तेल है उसे हम पेपर की सहायता से हटा लेंगे और सूखे कपड़े से पोंछ देंगे। फिर आप इसे चाहे जब जैसे भी इस्तेमाल करें, ना तो इसमें जंग लगेगा और न ये ख़राब होगा।
तो देखा गाइज आपने कितने सुंदर तरीके से और कितने अच्छे तरीके से साफ हो गया। इसको पूरा साफ करने में मुझे 10 से 12 मिनट ही लगा है, मैंने घड़ी देखा था और 10 से 12 मिनट में ही ये खूब अच्छे से साफ हो गया है। और जबकि ये एक हफ्ते पहले का जला हुआ हो। तो फिर चलिए वीडियो को एंड करती हूँ, मिलती हूँ फिर अगले ब्लॉग में। तब तक के लिए bye bye.
Hard to breathe, but that's alright. Hush.